हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। अब जिन भी स्टूडेंट्स का कल HSSC का एग्ज़ाम है तो उन सभी को ऑल द बेस्ट, ठीक है। आपका एग्ज़ाम की डेट है, अब कल एग्ज़ाम है, तो जो जिनका paper है उनके लिए अब वो टाइम आ गया है। काफ़ी टाइम से हम लोग वेट करते हैं paper कब होगा कब होगा, अब तो बिल्कुल टाइम आ गया आप लोगों का। कल एग्ज़ाम है, तो आप सभी के लिए सबसे पहले तो ऑल द बेस्ट, ठीक है। भगवान से यही प्रार्थना है कि आप सभी का paper है बहुत ही अच्छा हो, ठीक है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको paper भरते वक्त, मतलब जो आपका ये paper है ये ऑफलाइन होना है ना, तो ओएमआर शीट को भरते वक्त भी हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले तो देखो एक बात क्या है, सबसे पहले तो एक चीज़ है सेल्फ कॉन्फिडेंस, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अपने अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है कि आपकी अच्छी तैयारी है बस, और कुछ नहीं है, बाकी फालतू बातों के बारे में नहीं सोचना। एक तो सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर है ओएमआर शीट्स को देखो, जैसे ही हमें paper मिलता है तो उसमें हम क्या करते हैं, हड़बड़ाहट में पहले क्या करते हैं, अपना नाम, रोल नंबर वगैरह फिल करना शुरू कर देते हैं। जल्दबाजी में वहीं पे क्या मिस्टेक कर देते हैं, अब मिस्टेक से ही स्टार्टिंग हो जाती है। तो इसलिए क्या करना है, paper आ, मतलब मिलने के बाद अपना आराम से आ, उसको देखना है। ये नहीं है हाथों हाथ ही फिल करना है, हाथों हाथ फिल नहीं करना, तो थोड़ा टाइम शांति से paper लीजिए, ठीक है, उसको अच्छे से देखना है। फिर उसके बाद धीरे से अपना पहले रोल नंबर वगैरह जो भी फिल करना है, जो भी है वो सारा कुछ फिल करना है। फिर उसके बाद क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने की बारी आती है। तो पहले तो सारे के सारे क्वेश्चंस को आपको अच्छे से देखना है, उसके बाद जो भी क्वेश्चंस आपको अच्छे से आते हैं, ठीक है, जो क्वेश्चन आपको अच्छे से आते हैं पहले उनको ओएमआर शीट में भरना है, जो आपको अच्छे से आते हैं सारे वो क्वेश्चंस कर लीजिए पहले। उसके बाद जिन क्वेश्चंस में आपको डाउट है, ठीक है, इसमें आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपकी नेगेटिव मार्किंग कैसी है। जो भी आपको paper मिलता है उसके ऊपर इंस्ट्रक्शंस होते हैं, तो वो सारे इंस्ट्रक्शंस आपको फॉलो करने हैं। जैसे उसमें अगर नेगेटिव मार्किंग का देखना है कैसे क्या नेगेटिव मार्किंग है, अगर नेगेटिव मार्किंग होती है तो वन थर्ड है या वन फोर्थ है, ये सब आपको अच्छे से देखना है उसमें। और नेगेटिव मार्किंग होती है तो जिन क्वेश्चंस में आपको डाउट है उनमें अगर आपको जैसे चारों ही ऑप्शंस में डाउट है तो उस क्वेश्चन को तो स्किप करना है, छोड़ देना है, करना ही नहीं है उसको। तो तीन क्वेश्चंस में डाउट है उसको भी नहीं करना है। लेकिन अगर आपको दो में डाउट है, ठीक है, तो आप उसमें रिस्क ले सकते हैं और लेना भी है उसमें तो रिस्क, तो वो आप कर सकते हैं।
तो ये सब बातें हैं आपको ध्यान रखनी है paper अटैम्प्ट करते वक्त। और आपको जो भी इसमें इंस्ट्रक्शंस मिले हैं, जैसे मास्क आपको लेके जाना है, मास्क है या फिर जो भी इंस्ट्रक्शंस है आपके एडमिट कार्ड के ऊपर, आप वो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग ही अपनी, अपने जो भी इसमें मास्क वगैरह, मास्क है कि भाई मास्क पहन के जाना है, और भी जो भी आपको आईडी प्रूफ वगैरह लेके जाना है वो सब कुछ आप अच्छे से अपना ले जाना, ठीक है। ये नहीं है कुछ भूल गए या फिर कुछ और। और, और paper का मैंने आपको बता दिया कि उसमें बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी, अपना आराम से paper करना है, ठीक है। और आप सभी को ऑल the best, आपका paper बहुत ही अच्छा हो। और नेगेटिव मार्किंग का ध्यान रखना, अगर नेगेटिव मार्किंग है तो बेफालतू के तुक्के नहीं लगा के आने, जो आपको अच्छे से आते हैं और जिनमें 50% पे आप आ जाते हैं, मतलब दो, दो क्वेश्चन, दो ऑप्शंस पे आ जाते हैं, उन्हीं को आपको, अ, मतलब फिल करना है, ठीक है। और उसको ओएमआर शीट को भरते वक्त अच्छे से ध्यान रखना। कई बार क्या होते हैं कि एक ही क्वेश्चन के हम दो ऑप्शंस भर देते हैं, तो हम क्वेश्चन देख के क्वेश्चन के आग, आगे का ही आंसर अच्छे से जो भी होता है वही हमको फिल करना होता है, ठीक है। तो आप सभी को बस मेरे को यही बात कहनी थी। अब आप सभी को all the best, okay, thank you.